Hello my dear students, this is doctor Akanksha Agarwal, आपकी गुरुमा, और इस most important topics for NEET series में I welcome you all once again. आइए आज हम बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर environmental issues के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को डिस्कस करते हैं। इकोलॉजी आप सब जानते हैं स्टूडेंट्स, बहुत इंपॉर्टेंट है, पर चैप्टर थ्री टू फोर क्वेश्चंस आते ही आते हैं। तो क्या है मोस्ट इंपॉर्टेंट बातें जो हमें इसमें ध्यान रखनी है, आइए समझते हैं। तो सबसे पहले इसमें हमें ईयर्स आने चाहिए। ईयर्स में स्टूडेंट्स जैसे एनवायरनमेंट एक्ट हो गया, देन एयर एक्ट हो गया, फिर एयर एक्ट ही मॉडिफाई हुआ था, अमेंडमेंट हुआ था और उसमें नॉइज इंक्लूड की गई थी, याद है आपको। देन इसके बाद में वाटर एक्ट हो जाएगा, फिर इसके बाद में नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी जिसमें 67% पहाड़ पे ज्यादा जंगल होता है, इसे याद रखो, 33% प्लेन्स पे। फिर जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट, इसका आइडिया होना चाहिए। इसके अलावा इसमें चिपको मूवमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, चिपको मूवमेंट हमें आना चाहिए। ये कुछ बहुत बहुत इंपॉर्टेंट ईयर्स हैं, जैसे एनवायरनमेंट एक्ट 1986 है, एयर एक्ट 1981 है, छह साल बाद 1987 में नॉइज इंक्लूड किया था। वाटर एक्ट और चिपको मूवमेंट दोनों ही 1974 है, ध्यान रखिएगा। बाकी नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी 1988 है और ये 1980s में हुआ था, जहां पे पीपल्स पार्टिसिपेशन को गवर्नमेंट ने एनकरेज किया था। इसके अलावा स्टूडेंट्स मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल बहुत इंपॉर्टेंट है और क्योटो प्रोटोकॉल एनसीईआरटी में नहीं दिया बट इंपॉर्टेंट है। कैसे याद रखोगे? देखो इसे ओम से याद रखना, ओम मतलब मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है ये ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस को रिड्यूस करने के लिए, ओजोन डिप्लीशन वाला। मॉन्ट्रियल कनाडा में 1987 में हुआ था और 89 से इफेक्टिव हुआ था, ठीक है। तो 1987 एंड इफेक्टिव दो साल बाद 1989। इसको कैसे याद रखोगे? क्योटो प्रोटोकॉल कभी खुशी कभी गम, के थ्री जी यानी Kyoto protocol green house gases को कम करने के लिए हुआ था, ग्रीन हाउस गैसेस को, क्योटो जापान में। तो ये तो कुछ बहुत बहुत इंपॉर्टेंट ईयर्स हैं जो हमारी टिप्स पर होने चाहिए। अब स्टूडेंट्स इसमें एयर पोल्यूशन की अगर मैं बात करूं तो इसमें इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर और स्क्रबर वाला फंडा जरूर ध्यान रख लेना। इसके थ्रू हम पार्टिकुलेट मैटर को रिमूव करते हैं और इसके through gases like sulphur dioxide, जहां पे चूना यानी लाइम और वाटर को यूज करते हैं। नाउ इसके बाद वाटर पोल्यूशन में बड़ा इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, हमें एक तो बायो मैग्निफिकेशन आना चाहिए, ठीक है, वो डीडीटी हायर ट्रॉफिक लेवल पे बढ़ता जाएगा, बर्ड्स में जाके थिनिंग ऑफ शेल कर देगा, प्री मेच्योर ब्रेकिंग हो जाएगी, कैल्शियम का मेटाबॉलिज्म इंटरफेयर होगा, वो सारा कुछ। इसके बाद यूट्रॉफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, एजिंग ऑफ द लेक्स है, कल्चरल एक्सेलरेटेड यूट्रॉफिकेशन हो रहा है, क्यों? क्योंकि नाइट्रेट्स, फॉस्फेट, न्यूट्रिएंट्स एक्सट्रैक्ट हो रहे हैं, उसी के कारण blue green algae, green algae तेजी से बढ़ रहे हैं, सारा ऑक्सीजन रॉब ऑफ कर लेते हैं, चुरा लेते हैं, बाकी सब पेड़ जानवर पानी के मर जाते हैं, इसे एल्गल ब्लूम कहते हैं। तो ये फंडा हमें बिल्कुल अच्छे से आना ही चाहिए।
केस स्टडीज तो पढ़ ही लेना, वो तो बहुत मजेदार है, कहानी की तरह मैं भी हमेशा सुनाती हूँ तो वो तो आना ही चाहिए। नाउ इसके बाद स्टूडेंट्स इसमें सॉलिड uh, वेस्ट में ऑफकोर्स एग्रोकेमिकल वेस्ट हो गया, प्लास्टिक वेस्ट हो गया, हॉस्पिटल वेस्ट, ई वेस्ट, ये तो बस एक कहानी की तरह पढ़ते जाना, सब समझ आ जाएगा। Now radioactive waste, radioactive waste के डिस्पोजल वाला पार्ट जरूर ध्यान रख लेना। 500 मीटर डीप चट्टानों में पृथ्वी के नीचे गाड़ते हैं आफ्टर सफिशिएंट प्री ट्रीटमेंट, इस पे क्वेश्चन आता है, ठीक है। नाउ इसके बाद में वन सेकेंड, यस, इसके बाद में नेक्स्ट जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, green house gases and global warming. इसमें मेन जो क्वेश्चन हमें ध्यान रखना है, बाकी तो हम सब जानते ही हैं कि माइनस अट्ठारह डिग्री चिलिंग टेम्परेचर होता, प्लस प्लस पंद्रह डिग्री है अभी, क्योंकि ग्रीन हाउस गैसेस कुछ लॉन्ग वेव रेडिएशन एब्जॉर्ब करके वापस पृथ्वी पे डालती हैं दोबारा से। एक्स्ट्रा हीटिंग अगर हो जाएगी, ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ जाएंगी, ग्लोबल वार्मिंग होगी, एनुअल एवरेज टेम्परेचर बढ़ेगा, पोलर आइस कैप्स मेल्ट होंगे और समुद्र के किनारे के इलाके डूब जाएंगे, ये सब हम जानते हैं। और अजीब से climatic changes like El Nino होगा, वो भी हम जानते हैं। पर मेन इसमें ग्रीन हाउस गैसेस का परसेंटेज याद रखना, आपको याद करा देती हूँ। तो परसेंटेज ये कि एक चाचा है, मेरे चाचा, वो मीठा बड़ा चोरी करते हैं, ही लाइक स्वीट्स, पर डॉक्टर ने मना करा है, डायबिटीज है, तो चाचा मीठा चोरी नहीं करना, चाचा मीठा चोरी नहीं करना। चाचा मतलब सी ओ टू सिक्सटी परसेंट होती है, मीठा, मीठा मतलब मीथेन ट्वेंटी परसेंट, सी से हो गया क्लोरो फ्लोरो कार्बन फोर्टीन परसेंट और एन से हो गया एन टू ओ सिक्स परसेंट। ये डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग ऑर्डर परसेंटेज कैसे भी क्वेश्चन आता है, यानी मेन ग्रीन हाउस गैस जो है वो सी ओ टू है, और पेड़ काटने के कारण पेड़ सी ओ टू यूज नहीं कर रहे हैं फॉर फोटोसिंथेसिस, उसके कारण सी ओ टू इंक्रीज हो रहा है इन दी एटमॉस्फेयर और उसके कारण ग्लोबल वार्मिंग वगैरह हो रही है। नाउ इसके बाद नेक्स्ट जो हमें आना चाहिए वो है ओजोन डिप्लीशन इन स्ट्रेटोस्फियर। देखो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स ध्यान रखो, ओजोन गैस हमारे इमीडिएट एटमॉस्फेयर ट्रोपोस्फियर में भी है जीरो से सोलह किलोमीटर तक, और स्ट्रेटोस्फियर में भी है। स्ट्रेटोस्फियर वाली गुड ओजोन है, क्यों? क्योंकि वो एक तो हम इनहेल नहीं करते बहुत ऊपर एटमॉस्फेयर, और अल्ट्रावायलेट रेज को एब्जॉर्ब करके ब्लॉक कर देती है अर्थ पे आने से। तो स्ट्रेटोस्फियर वाली गुड ओजोन है, अपर एटमॉस्फेयर वाली, और लोअर वाली बैड है क्योंकि उसे हम इनहेल करते हैं और ओजोन एक टॉक्सिक गैस है। हमेशा ओजोन का बनना और ओजोन के टूटना, इसके बीच में एक बैलेंस होता है। जब भी अल्ट्रावायलेट रेज पड़ती हैं स्ट्रेटोस्फियर पे तो ओजोन का फॉर्मेशन और ब्रेकडाउन एक बैलेंस में होता है। बट अगर कभी ओजोन का टूटना इज मोर देन ओजोन का फॉर्मेशन हो जाए तो ओजोन का डिप्लीशन होगा, यानी ओजोन होल क्रिएट हो जाएगा। और इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो हमारे रेफ्रिजरेटर में मिलते हैं। तो ये ओजोन भी डिप्लीट करते हैं और ये ग्रीन हाउस गैस भी है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन से जो क्लोरीन एटम निकलता है ये एक्ट करता है कैटलिस्ट की तरह, ये इन एक्स्ट्रा O3 को तोड़कर O2 रिलीज करता है, O3 एक्स्ट्रा तोड़ता है। This act like a catalyst. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है स्टूडेंट्स, इतना तो हमें आना चाहिए। इसके अलावा water logging, salinity of the soil, desertification, reforestation, deforestation, slash and burn, वो सारी कहानियां, वो सब तो हमें पता ही है, ठीक है। तो इतने टॉपिक जरूर कर लेना स्टूडेंट्स, बिकॉज यहां से environmental issues के दो से तीन क्वेश्चन मिनिमम चार भी बन सकते हैं, आपके पक्के हो जाएंगे। तो आई होप ये सीरीज आपको हेल्प कर रही है। मिलते हैं अगले वीडियो में। All my love and all my blessings to all my lovely students. God bless you and thank you.